के गाइस आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप लोग की प्रॉब्लम से रेलेटेड जैसे कि आप लोग को पता है इतना सारा पॉलूशन हो चुका है जिससे हम लोग इतना घिरे हुए हैं कि हम लोग ना चाहते हुए भी बहुत सारी अन्वांटेड डिसीजर से घि भड़ना चैर एप फेफ इंपकbles कम इंड से एजिंग आ जाना काव पी सी ओड की प्रॉब्लम थैरायट की प्रॉब्लम की वेट लॉस की प्रॉब्लम और ना जाने कितनी प्रॉब्लम तो आज मैं आप लोग के लिए साथ ऐसे प्रोडएक्ट को ले कर आई हूं ऐसे जरू करें तो आज हमें लेकर आई हूं आप लोगों के लिए मार्स वाई GSC का जिसके प्रोडेक्ट जो कुछ इस तरह की कार्ड़ोड की पैकेजिंग में मुझे रिसीव हुआ है और यह कुछ इस तरह से बहुत ही आउटर पैकेजिंग कर बात करूं तो बहुत ही अच्छी पैकेजिंग है तो दोस्तों यह जो कंपिनी है हमारे सिर्फ हेयर पर ही नहीं हमारे हेयर इसकेन वेट लॉस और मैंस्ट्रल हैल्थ और PCOS की प्रोब्लम पर भी वर्क करती है दोस्तों अब आप लोग कूछेंगे मैं कौन से प्रोड़क को आपको साथ शेयर करने वाले हू तो मैं सेयर करने वाली हूँ आप लोगों के पास माक्सपाइज जी एसी का फेश टोनर जो कि हमारे प्योर्स टाइटनिंग का काम करता है यानि कि सबसे पहले अगर हमारे पिंपल्स रिंकल्स या हमारे ओईली स्केन है तो हमारे अकर प्योर्स टाइट रहेंगे या प्यो ही होगी तो दोस्तों आज मैं आप लोगे शायर करने वाली हूं मार्स वाई जी एसी का फेश टोनर प्योर टाइटनिंग तो वह कुछ इस तरह की आउटर पैकेजिंग में मुझे रिसीव होता है और अगर मैं इसकी बात करूं तो यहां पर देखिए यह इस तरह की बोट ह defense øसे पेवर हम जाल लेते हैं इस प्रोड़क के आउटर फैकेजिंग के बारे में और यह कैसे यूज करना है इसके अंदर कौन-कौन-सी इंग्रेडियन्टी यूज किये गए उस भी की बारे में हम आज कि बीक लिए। इस तरह के पैकेजिंग में मिलता में मिलता है इस छिए खोकिस और शागता दो इसके अंदेर क्या क्या पढ़ली जाता है झाने की ग्रेच को पेडिक चया जाता है? जो कि वाहते पेडियरींस तों पर जेक मात सरा उसलिवहां को्ता किस्त उपकेडियरींस capabilities szczet 맞े है इसके अंदर बहुत सारी चीज़ा मिलाई जाते हैं जिसमें मैन मैन है पी एचे नाइकोडाइन एन हाइलोरोनिक एसेड और एमिनो एसेड यह चार तीज़ा इसमें मैन है जो कि हमारे स्किन में बहुत अच्छा वर्क करती है इसके आउटर पैकेंजिंग में यहां मैंसन है और इसकी अगर हम एमेल की बात कर रहे हैं तो यह 150 ml की हमें मिलती है बोटल जो कि हमारे काफी टाइम तक चलने वाली होती है क्योंकि यह हमारे बिल्कूल भी चिपचिपाहट नहीं देती है फेस पर यह हमारी एकदम डाज लगाते ही एब्जॉर्ब कर जाती है और इसके इक दम हमारे नेचुरल दिखती है बस आपको यूस करने के लिए एपने फेस को क्लीन करना है हलके से मैल्ड क्लीन करना harvest की और आपको finger टिपस के help से अपने फेस पर मसाज कर लेनी है यह हमारे जो फेस का है इसके इसके एहप लेस से हमारे पाजर की light dopamine हो जाती है साथ हमारे hydration जो होता है वो ये lock कर देता है ताकि हमारे जो चेराइ dehydrate ना हो और इसको बेस्ट result के लिए आप एक दिन में दो बार इसे use करें दोस्तों और इसका buy link description में वहाँ से जाके easily buy कर सकते हैं